हेलो व्यूअर्स, मैं उर्मिला आप सभी का स्वागत करती हूँ creative vision hub में। आज का हमारा टॉपिक है पुरस्कार एवं सम्मान 2020 part 2 और ये किसी भी competitive exams के लिए कितना इम्पोर्टेंट है हम सभी जानते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में पुरस्कार एवं सम्मान से संबंधित संपूर्ण जानकारी शेयर की गई है। अगर ये जानकारियाँ आपको पसंद आती हैं तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी न भूलें, ताकि हमारे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुँच सके। फ्रेंड्स, इस टॉपिक को हमने दो पार्ट में कवर किया है, तो संपूर्ण जानकारी के लिए दोनों वीडियो जरूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक पुरस्कार एवं सम्मान part 2। हमारा अगला पुरस्कार है ई पंचायत पुरस्कार 2020। यह पुरस्कार हिमाचल प्रदेश राज्य को दिया गया है। यह पुरस्कार उन राज्यों को दिया जाता है जिन्होंने पंचायतों के कार्यों में सूचना प्रौद्योगिकी का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ किया है। हमारा अगला पुरस्कार है साइंस एंड टेक्नोलॉजी अवार्ड 2020। यह पुरस्कार सौरभ लोढ़ा को दिया गया है, जो आईआईटी मुंबई के प्रोफेसर हैं। अगला पुरस्कार है वीठा भाई लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार। यह पुरस्कार गुलाब बाई को दिया गया है, जो एक बहुत ही प्रसिद्ध लोक कलाकार हैं। इन्होंने तमाशा कला के संरक्षण और प्रसार में व्यापक योगदान दिया है। अगला पुरस्कार है ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन। यह पुरस्कार मणिपुर के डॉक्टर थांगजाम धबाली सिंह को दिया गया है। ये डॉक्टर होने के साथ-साथ मणिपुर टूरिज्म फोरम के संस्थापक भी हैं। यह सम्मान उन्हें जापान ने सजावट के लिए दिया है। अगला पुरस्कार है एडिसन पुरस्कार। यह पुरस्कार टाटा पावर को दिया गया है। यह पूरे विश्व भर के सर्वश्रेष्ठ नवाचारों और इनोवेटर्स को सम्मानित करता है, जिसकी शुरुआत 1887 में थॉमस अल्वा एडिसन की याद में की गई थी। हमारा अगला पुरस्कार है निक्केई एशिया पुरस्कार 2020। यह पुरस्कार साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में प्रोफेसर थालपिल प्रदीप को दिया गया है, क्योंकि उन्होंने नैनो टेक्नोलॉजी आधारित पानी फिल्टर करने वाली मशीन बनाने में अपना उत्कृष्ट योगदान दिया। हमारा अगला पुरस्कार है हीरो टू एनिमल अवार्ड। यह अवार्ड ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को दिया गया है, क्योंकि उन्होंने कोविड नाइन्टीन के कारण लागू लॉकडाउन के दौरान ओडिशा में सामुदायिक पशुओं को चारा खिलाने के लिए राहत कोष से 54 लाख की राशि प्रदान की। अगला पुरस्कार है पेन हेमिंगवे पुरस्कार 2020। यह पुरस्कार नॉवलिस्ट रुचिका तोमर को दिया गया है, उनकी novel a prayer for travellers के लिए। अगला पुरस्कार है चमेली देवी जैन पुरस्कार। यह पुरस्कार रोहिणी मोहन और आरफा खानम शेरवानी को दिया गया है। महिला पत्रकारों को प्रतिवर्ष यह पुरस्कार उनकी प्रतिबद्धता, साहस एवं विशिष्ट योगदान के लिए दिया जाता है, जिसकी शुरुआत 1980 में की गई थी।
अगला पुरस्कार है एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार। यह पुरस्कार वी प्रवीण राव को दिया गया है, जो तेलंगाना राज्य के कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति हैं और यह पुरस्कार कृषि अनुसंधान, शिक्षण, विस्तार और प्रशासन के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला पुरस्कार है श्यामा प्रसाद मुखर्जी पुरस्कार। यह पुरस्कार असम के सीएम सर्बानंद सोनोवाल को राजनीति के लिए दिया गया है। इसकी स्थापना इंडिया फाउंडेशन द्वारा की गई थी। अगला पुरस्कार है स्वामी विवेकानंद कर्मयोगी पुरस्कार। यह पुरस्कार जादव पायोंग को दिया गया है। बड़े पैमाने पर वनीकरण के माध्यम से एक वास्तविक मानव निर्मित जंगल बनाने के प्रयासों के लिए उन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला पुरस्कार है राजा रवि वर्मा पुरस्कार। यह पुरस्कार वासुदेव कामत को दिया गया है और इस पुरस्कार की स्थापना कर्नाटक के श्री रवि वर्मा कला संस्थान द्वारा की गई है। अगला पुरस्कार है महिला उत्कृष्टता पुरस्कार 2020। यह पुरस्कार नीति कुमार को दिया गया है। नेशनल एकेडमी से एफिलेटेड वुमेन साइंटिस्ट जिनकी उम्र 40 से कम होती है, उन्हें यह पुरस्कार दिया जाता है। अगला पुरस्कार है आदर्श विधानसभा अध्यक्ष पुरस्कार। यह पुरस्कार केरल विधानसभा के पी श्रीराम कृष्णन को दिया गया है। अगला पुरस्कार है 25वां देवी शंकर अवस्थी सम्मान 2020। यह पुरस्कार राहुल सिंह को दिया गया है, जो रांची के युवा लेखक और आलोचक हैं। अगला पुरस्कार है डैन डेविस पुरस्कार 2020। यह पुरस्कार गीता सेन को दिया गया है। ये एक भारतीय नारीवादी विद्वान कार्यकर्ता है। उन्होंने महिलाओं के अधिकारों, प्रजनन और यौन स्वास्थ्य और गरीबी उन्मूलन के लिए कठोर मेहनत की। यह पुरस्कार हमारी दुनिया पर एक उत्कृष्ट सांस्कृतिक या सामाजिक प्रभाव वाली उपलब्धियों के लिए दिया जाता है। अगला पुरस्कार है Matrubhumi book of the year पुरस्कार। यह पुरस्कार विनोद कुमार शुक्ला को उनकी बेहतरीन काल्पनिक रचना ब्लू इज लाइक ब्लू के लिए दिया गया है। अगला पुरस्कार है पेन गौरी लंकेश पुरस्कार 2019-20। यह पुरस्कार कश्मीर के वरिष्ठ पत्रकार यूसुफ जमील को दिया गया है। अगला पुरस्कार है किशोर कुमार सम्मान 2018। यह पुरस्कार बॉलीवुड की बेहतरीन अदाकारा वहीदा रहमान को दिया गया है। अगला पुरस्कार है कर्मवीर चक्र पुरस्कार। यह पुरस्कार Sunil Y D V S S को दिया गया है और यह पुरस्कार उन लोगों को दिया जाता है जो साहस दिखाते हुए, परिवर्तन की पहल करते हुए, कम यात्रा करने वाले जीवन पथों पर चलते हुए समाज में उत्कृष्ट योगदान करते हैं।
अगला पुरस्कार है एशिया प्रशांत रीजन के सर्वश्रेष्ठ बैंकर पुरस्कार। यह पुरस्कार आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास को दिया गया है, क्योंकि उन्होंने ग्रोथ को प्रोत्साहित किया और अर्थव्यवस्था को संतुलित बनाए रखने के लिए सबसे अच्छा प्रबंधन किया। यह पुरस्कार बैंकिंग नियमों को कड़ा करने के लिए किए गए प्रयासों के लिए बैंकरों को दिया जाता है, ताकि किसी भी तरह की गड़बड़ी की गुंजाइश ना रह सके। अगला पुरस्कार है हरित रत्न पुरस्कार। यह पुरस्कार डॉक्टर एन एस कुमार को दिया गया है, जो तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर भी हैं। उन्हें यह पुरस्कार कृषि व्यवसाय में 30 करोड़ रुपए की उद्यमित परियोजना के प्रसार और तमिलनाडु में कृषि क्षेत्र की ओर छात्रों को प्रेरित करने के लिए दिया गया है। अगला पुरस्कार है एशिया खेल परिवर्तक पुरस्कार 2020। यह पुरस्कार शेफ विकास खन्ना को दिया गया है। यह पुरस्कार उन्हें भारत में कोविड 19 महामारी के दौरान लाखों लोगों को बड़े पैमाने पर अपने भोजन वितरण अभियान फीड इंडिया के माध्यम से खाना खिलाने के लिए दिया गया है। अगला पुरस्कार है एथलीट ऑफ द ईयर पुरस्कार। यह पुरस्कार भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल को दिया गया है। उनको यह पुरस्कार शानदार प्रदर्शन, सामाजिक सरोकार और अच्छे व्यवहार के लिए दिया गया है। अगला पुरस्कार है अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार। यह पुरस्कार एन एस धर्मशक्तु को दिया गया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने एन एस धर्मशक्तु को व्यक्तिगत श्रेणी में कुष्ठ रोग उन्मूलन की दिशा में किए गए उत्कृष्ट प्रयासों के लिए यह पुरस्कार दिया है। अगला पुरस्कार है टायलर पुरस्कार 2020। हरित अर्थव्यवस्था पर अभूतपूर्व कार्य के लिए पवन सुखदेव को यह पुरस्कार दिया गया है। ये एक पर्यावरण अर्थशास्त्री और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के सद्भावना दूत हैं। इस पुरस्कार को पर्यावरण का नोबेल पुरस्कार माना जाता है।